Welcome to Genius IAS five minute knowledge series में आपका फिर से एक बार स्वागत है। constitution को जानने के लिए जो हमने सीरीज शुरू की है, इसमें पार्ट फाइव में हम पहुंचे हुए हैं। पार्ट फाइव में हमारे आर्टिकल 52 से लेकर 151 तक आते हैं। पार्ट फाइव जिसकी हेडिंग है, जिसका नाम है द यूनियन। पार्ट फाइव हमारा यूनियन से डील करता है और यूनियन के अंदर भी तीनों ऑर्गन से अलग-अलग डील करेगा, तो उसमें जो executive से डील करता है वो हमारा आर्टिकल 52 से लेके 78 तक है। तो आर्टिकल 52 से 78 जिसकी हेडिंग है द Executive, तो यूनियन के एग्जीक्यूटिव्स जितने हैं वो हम इस हिस्से में पढ़ते हैं। और इसमें आज के इस वीडियो में हम दो आर्टिकल्स की बात करेंगे, आर्टिकल 77 एंड आर्टिकल 78। तो हम दो, दो आर्टिकल्स की बात करने वाले हैं, 77 एंड 78। इन दोनों आर्टिकल्स में देखते हैं क्या-क्या है, एक एक करके इन चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले आर्टिकल 77। आर्टिकल 77 क्या कहता है? Conduct of business of government of India, कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपना बिजनेस कैसे कंडक्ट करती है, अपने काम कैसे करती है। Government of government of India यानी भारतीय सरकार अपने कार्य कैसे करती है, अपना कार्यवाही कैसे चलाती है, वो सारी चीजें हमारे आर्टिकल 77 में लिखी हुई है। जो, जो भी काम भारत सरकार करती है, जो भी काम इंडियन गवर्नमेंट करती है, वो सारे काम प्रेसिडेंट के नाम से किए जाते हैं। कि ये काम किसके द्वारा किए जा रहे हैं? प्रेसिडेंट के द्वारा किए जा रहे हैं। काम भारत सरकार कर रही है, लेकिन नाम हमेशा प्रेसिडेंट का रहेगा कि ये प्रेसिडेंट के नाम लेके वो सारे काम किए जाते हैं। जितने भी एग्जीक्यूटिव एक्शंस हैं, हमारे देश का एग्जीक्यूटिव हेड प्रेसिडेंट होता है, हमारे देश का एग्जीक्यूटिव हेड प्रेसिडेंट होता है। तो जितने भी एग्जीक्यूटिव काम भारतीय सरकार करती है, इंडियन गवर्नमेंट करती है, वो सारे एग्जीक्यूटिव एक्शंस प्रेसिडेंट के नाम से किए जाते हैं। तो पहली चीज यही है कि all executive actions of government of India वो सभी प्रेसिडेंट के नाम पे, in the name of president. तो सारे एग्जीक्यूटिव काम इनके नाम पे किए जाते हैं। लेकिन सवाल आता है कि कैसे सरकारी एग्जीक्यूटिव एक्शन कैसे करे, कौन से कैसे उसको ऑथेंटिकेट करे, क्या हर एक चीज प्रेसिडेंट के साइन के लिए भेजने हैं या फिर प्रेसिडेंट किसी को ऑथराइज कर देगा? तो ये कैसे वाला जो सवाल है कि ये सारे काम कैसे किए जाएं सरकार के द्वारा, ये भी हमारा इसी आर्टिकल में लिखा हुआ है। आर्टिकल 77 में क्या लिखा हुआ है कि इसके लिए रूल्स प्रेसिडेंट के द्वारा बनाए जाएंगे कि ये काम कैसे किए जाएं। उसके लिए रूल कौन बनाएगा? प्रेसिडेंट बनाएगा। तो जो भी रूल प्रेसिडेंट बनाएगा उस हिसाब से ये सारे एग्जीक्यूटिव काम किए जाएंगे। अब इस रूल्स को इस हिसाब से बनाया जाएगा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए काम करना आसान हो जाए, वो भी हमारा इसी आर्टिकल में लिखा हुआ है।
कि प्रेसिडेंट के पास पावर है वो इस तरह के रूल्स बना सके कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए वो काम करना आसान हो जाए। यानी कि कहीं ना कहीं प्रेसिडेंट बोलेगा कि मेरी मेरी ये पावर है, ये मैं इस मिनिस्टर को दे रहा हूं ताकि ये मिनिस्टर बिना मेरे से कंसल्ट किए वो इस पे साइन करे तो ये माना जाए कि ये मैंने किया है। तो कहीं ना कहीं काम आसान किया है, बार बार प्रेसिडेंट के पास आने की जरूरत नहीं है। तो इस तरीके से जो काम आसान करने की बात है कि ताकि जो रूल्स हैं वो convenient transactions of business of government of India, कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो ट्रांजैक्शंस है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो काम है, को का जो बिजनेस है, जो काम धंधा है, वो आसानी से चले, उसके लिए रूल्स बनाने के लिए, इसके लिए भी प्रेसिडेंट ही बनाएगा। तो ये रूल्स भी प्रेसिडेंट के प्रेसिडेंट के द्वारा ही बनाए जाते हैं। किसके द्वारा? प्रेसिडेंट के द्वारा। और ये इस तरीके से बनाए जाएंगे और उसके बाद और उसके बाद इन रूल्स को क्या किया जाएगा? एलोकेट किया जाएगा अलग अलग मिनिस्टर्स को। ये बिजनेस जो बना दिया कि ये काम है किसके द्वारा किया जाएगा, तो इस तरह के रूल्स बनाने का काम प्रेसिडेंट है और उसके बाद उन सब काम को अलग अलग मिनिस्टर्स को दे दिया जाता है, एलोकेट कर दिया जाता है कि ये काम ये मिनिस्टर करेगा। तो ये हमारा Article 77 हुआ। अब हम Article 78 की बात करेंगे। Article 78 जो बताता है ड्यूटीज, किसकी ड्यूटीज? प्राइम मिनिस्टर की ड्यूटीज, कि प्राइम मिनिस्टर की क्या क्या ड्यूटीज रहेंगी in respect of furnishing information to the president. उन मामलों में जिन मामलों में जानकारी प्रेसिडेंट तक पहुंचानी है वहां पर प्राइम मिनिस्टर की क्या क्या ड्यूटी रहेंगी, हमारा Article 78 उस बारे में बात करता है। और क्या कहता है Article 78 कि इसमें ड्यूटी है ये प्राइम मिनिस्टर की, प्राइम मिनिस्टर की ये ड्यूटी है, प्राइम मिनिस्टर का ये कर्तव्य है कि वो सारी इंफॉर्मेशन जो डिसीजंस council of ministers के द्वारा लिए जाते हैं, वो डिसीजंस जो council of ministers के द्वारा लिए जाते हैं, वो सारी इंफॉर्मेशन, वो सारी इंफॉर्मेशन प्रेसिडेंट तक पहुंचाए कि हमने हमारे देश के एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, ध्यान रखना एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, एडमिनिस्ट्रेशन के लिए जो भी डिसीजन council of minister के द्वारा लिए जाएंगे वो सारी इंफॉर्मेशन प्रेसिडेंट तक पहुंचाना, ये काम होता है प्राइम मिनिस्टर का। और जितने भी प्रपोज्ड लेजिस्लेशन है कि जो भी कानून सरकार लेके आने वाली है उसकी भी इंफॉर्मेशन प्रेसिडेंट तक देना, ये ड्यूटी है प्राइम मिनिस्टर की। तो पहली ड्यूटी तो ये हो गई। अब दूसरी ड्यूटी अगर हम यहां पे करें दूसरे की बात, तो यहां पर कि मान लो कोई ऐसी इंफॉर्मेशन है जो council of minister से रह जाए या प्राइम मिनिस्टर से रह जाए, तो उस केस में प्रेसिडेंट को भी ये पावर दी गई है कि प्रेसिडेंट ऐसी इंफॉर्मेशन मांग सकता है और जो भी प्रेसिडेंट के द्वारा इंफॉर्मेशन मांगी गई है वो इंफॉर्मेशन प्रेसिडेंट को उपलब्ध करवाना, वो इंफॉर्मेशन प्रेसिडेंट को देना, ये भी प्राइम मिनिस्टर की ड्यूटी है अंडर Article 78।
इसी Article 78 में एक और चीज है, एक और चीज, एक और चीज यहां पर ऐड की गई है। क्या है कि ऐसा लगता है, मान लो कि प्रेसिडेंट के पास कोई डिसीजन बताया गया, प्रेसिडेंट को इंफॉर्मेशन दिया गया किसी मिनिस्टर के द्वारा कि ये हमारा डिसीजन है, लेकिन प्रेसिडेंट को वहां पर फील होता है कि नहीं, ये कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है, ये डिसीजन पूरे council of minister का ना होकर अकेले मिनिस्टर का है, तो वहां पर प्रेसिडेंट उस डिसीजन को रिकंसिडरेशन के लिए वापस भेज सकता है council of ministers के पास कि पहले पूरे council of ministers सहमति बनाओ, उसके बाद मेरे लिए इंफॉर्मेशन ये लेके आना। तो जो भी इंफॉर्मेशन अगर प्रेसिडेंट को लगता है कि ये किसी एक मिनिस्टर के द्वारा ली गई है, पूरे council of minister के द्वारा नहीं लिया गया है, तो वो रिकंसिडरेशन के लिए प्रेसिडेंट वापस भेज सकता है कि ये पूरे council of ministers में कंसल्टेशन के बाद ही मेरे पास भिजवाया जाए। तो ये भी यहां पर प्रेसिडेंट के पास पावर है। तो हमारे Article 78 में भी हमने जो जो आर्टिकल से जो भी बातें थी वो हमने पढ़ी, 77 को हमने समझने की कोशिश की। हमारे एग्जीक्यूटिव्स यहाँ पर खत्म होते हैं। अब हम इससे आगे की बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो से, और आशा कर रहा हूं कि हमारी जो constitution वाली जो सीरीज है, संविधान वाली सीरीज है, ये आपको बहुत पसंद आ रही होगी, और पसंद आ रही है तो लाइक share Subscribe करना ना भूलें। हम ये वीडियो आपके लिए लगातार लाते रहेंगे, पूरे constitution की जानकारी आपको देते रहेंगे। तो आज की वीडियो को हम यहीं रखते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.